सो है गाइस व्लगम बैक टू में चैनल लगए जैसे आपने भी लाइश्ट्रीम में देखा ही होगा कि मैं अपना घर बना रहे था माइन क्राफ्ट में और मेरे को बनाते बनाते लग-बग अभी कितने गंटे लगबग दस घंटे से उपर लगए होंगे जैसे मैंने तो एक घंटे गी थी उसके बाद मैंने आफ श्रीम भी यह सब किया साथ बिज तक घर बनाया फिर उसके बाद एट थर्टी टू टेन ओकलॉक तक घर बनाया और अभी भी मैंने बारा बज़े चालू कर रहा था और अभी एक बज़ कर बीस मिनिट और है तो आप कैलकुलेट कर सकते हो कि depicted way अगार बना रहा था जो बहुत यह भी बड़ा बन गया उसमें ओर उड्चा को हो सकते थे लेकिन जो मैंने बनाया वो आपको में दिखाता मैं तो चलो स्टार्ट करते कैं ऑट ने खो स्टार्टिंग करते हैं यहां से यह अपना गहर है यहां और ग्लासे क् इसलिए और कार्पेट भी गंदा हो जाता फिर यह मेरी लाइबरेरी है तो आप यहां देख सकते हो यह हमने इतनी रोज बना रखी है यहां तक और यहां अगर यहां से नी तो आप जा सकते हो बिलकुल घूम के अगर आपको वाश्रूम जाना नी तो आप यहां से खोल के यहां आप वाश्रूम जा सकते हो यह हमारा वाश्रूम यहां का ओके तो अभी हमने देख लिए एक्स्प्लोर कर लिया अब हम जाते हैं अपने आर्मर रूम में यहां बहुत सारे जॉम्बी जाजाते हैं तो इसलिए यह हमारा आर्मर रूम है यहां टी एंटी यह बढ़ों हैं यह वेस्ट आर्मर और स्वार्ट्स वी रख़ी हैं यह बहुत सारी चीजन चीज रहेगी इसलिए यह मैंने सारी चीज़े रखे होई यह मैं एक क्योंकि और भी मेरे पेश समान है जो मेरे को रखना है और अब हम एंटरेंस को जाते हैं है किभिष के तो पना जै किजने ए पारें बेड़ेंगे दीजप को आigram परे अंतर हमारे जर्त्फन फोम को प्रण प्राजे मैं किजन डिया को जी आयडिय को सब्सक्ञाइके फायले यह तरहा है, वह बस्तों पर पट किने खेंथे. यहां पर हमारा वाश्रूम और हाथ को जो इसमें गर मेंते के लिए करेंगे है, यह न? यह पर आपने यह बदेझे और फाटने के लिए. बैट सकते हैं में सीविग पूल नहां सकते हैं यहाँ से पानी नहीं आता प्लेकियान राष्ट रॉमारी बेड्रूम की तरह दो चलते हैं, तो यह में एरिया हो गया, अब यहां से हमारा बेड्रूम चाल वाता है, यह हमारा टीवी लगा है, उपर एक्वेरियम बना हुआ है, हमारे बेड के उपर, और यहां कुछ लाइट्स लगे नहीं है, यह हमारा बेड जाम सो सकते हैं, यह हमारा वाश रूम, और अब हम चलते हैं घर के बाहर, अब हमने घर के अंदर देख लिया, लेकिन उपर, जो हमने एक और रूम स्पेशल बना रखा है, वो भी मैं आपको दिखाता हूं, वो यह हमारी एंट्रेंस है, यहां से आप आए, आप अंदर जाओगे सिधार, लेकिन हमारा जो सीक्रिट प्लेस है, यह गेट खोला, और यह सारी लाइट्स, यह हमारा हद दोने का एरिया, यह वाश रूम, और यह खाली स्पेश ही, आपको पेंटिंग लगानी है, वो मैं ब यह हमारी स्टेश जा से मों पर चूड के जाएंगे, और यह है वो जगह, यहां बहुत सारे लोग आ सकते हैं, यहां बैट सकते हैं, यह तोटल एक वन टू तू थरी, फोगानी हैं यहां पर और काउचेस में हैं, फाइव बेट बेट बंगाने हैं, वोट सारे लोग तो उपर जाने के लिए यह रश्त है यहां से आप डारेक्ट उपर जा सकते हो और जिसको नीचे सोने का मन्नी या फिर उसको उपर के घूंबना है तो वह यहां पर आ सकते हैं और यहां से अगर आप राइट मुड़ते हो तो हमारा रूम आ जाता है यह रहा जो यह बंदा यह हमारा रूम में जो अगर वो सोई और उटे तो उसको डर लग जाएगा लेकिन यहां पे पेंटिंग थोड़ी और बाकी लाइट और इसका ही वाश्रूम है इधर यह रहा हमारा वाश्रूम पूरा अब हम जाते हैं यहां देखने यहां साइड देख सकते हो लेकिन पर आप आवरा ज़ाएड वी एका जाएड आधे आया है अब हम नॉर्मली पूर्से जाते हैं यहां पर हमारी जानए घार अमना है यहांगा पर जानए लिए हम रखाए ब्लॉक्सित के नाम इसको नहीं आसे ब्लॉक कर देते हैं अब आप सोच रहोगे ऊपर तो आगए लेकिन ऊपर किश कमी सी लग रही है है ना स्विविंग पूल की कमी है ना यह है हमारा एरिया यह टू-टू गेट्स हैं जो दो नहीं बंद रहते हैं ताकि इधर आप अपना गेट लॉक कर सको कपड़े चेंज कर सको और इसके बाहर जो है वह हमारा पूल और इस दो पील यह हमारी सीडीया नासे जर आपकश ना निचे US बेट्रूम यह मस्त अपना बेट्रूम भी देख सबरें को जाम है जो200 में लेकिन यह जो स्विमिंग पूल और अगर किसी को यहां रहना है तो वो तो पूरी राज यहां रह सकते है अब हम आप चलते हैं नीचे आपको अपना फाउंटेन दिखाते हैं और फिर इस वीडियो को करते हैं क्योंकि यही था मेरा घर जो इता टाइम आप सोच रहे हो कि यह तो नॉर्मल सा गड़ता है लेकिन जो लोग माइनक्राफ्ट खेलते हैं से घर बनाते हैं उनको पता होगा कि इता टाइम लगता है तो श्रिठा मूनीचे के आगए और हमारा रॉकेट भी है जो मेरे पीछे लगाई हो लेकिन वह आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि एफपीवी मूड है जो रॉकेट जल्दी से अक्टिवेट करते हैं अपना एक सेकंड लगा के उस्केट केंगे से टाइस थरा बॉकेट होगा हमारा एक्तिवेट हब आपदेखो जो मार फाउंटेन है यह अमारे घर का है एरिया ओके यहां था था मारा स्विमिंग पूल जो यह मेरा क्रॉस्पार देख रोगे यहां था मारा स्विमिंग पूल तो मैंने Dlatego स्विमिंग पूल से करस्ता निकाला पानी का और यह देख दो एसी जगह घर बनाया है जा इतना ब्यूटिफुल फाउंटेन है और हमारा घर बिल्कुल टॉप आफ दा हिल पे है यहां इस घर के नीचे कुछ भी नहीं है लेकिन बहुत अच्छी यहां पे जगह थी पहले मै मैंने सिरफ यह वाला पोर्शन मनाया था जो आप डेख सकते हैं जहां पे पानी पानी है और कुछ भी नहीं मिना था लेकिन अभी देखो कितना बड़ा घर है और महां पिरामिट भी बरना दिया मैंने लाइट से तो यह मेरी बैक साइड घर की जहां पे मैंने हार्ट अगा रखी है और यह साइड और यही था बस यहां पे एक चीज में को करनी थी जो है यह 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 यहां पे मैंने ब्लॉक नहीं रहा है तो अभी मैं ब्लॉक कर देता हूं यह साइड से अर्वार रहहा है तो नहीं परस यहां से ब्लॉक करना का कर द देता है है और यह हो गया है यही था मेरा घर और इसको बनाने में लग बग 7 to 8 hours लग गए इसी घर को नाने में लग बग आप सोच सकते हो कि 1 to 7 के बीच में जो टाइम लगा 6 hours और 6 hours plus 2 hours 8 and अभी का हो गया मेरा 9 9 hours 30 मिनट लगे मिर को ये पूरे house को बनाने में और आप भी कॉमेंट करना कि अगर आपने कोई ऐसा house बनाया हो और आपको मेरा house कैसा लगा वो भी कॉमेंट में बता देना मैं बलता हूँ आपको अगली वीडियो में थैंक्स मच वर वासिंग और गिद बाई